नमस्कार, मैं doctor Narendra Kumar drawing and painting से। अभी हम चर्चा कर रहे हैं BA Part 1st के चित्रकला विषय के टॉपिक चल रहा है हमारा प्रिंसिपल्स ऑफ कंपोजिशन, यानी कि संयोजन के सिद्धांत। और इन संयोजन के जो सिद्धांत है, प्रिंसिपल्स है, <clears throat> उनमें प्रथम हमारा चुका, दूसरा जो सिद्धांत है वो है सामंजस्य संगति यानी कि <clears throat> harmony. तो हारमोनी के बारे में हम चर्चा कर चुके हैं। अब इसी में आगे चल रहे हैं हम, जैसे कि सामंजस्य यानी कि हारमोनी का स्वरूप क्या है, क्या है ना, जैसे सामंजस्य या हारमोनी है, इसका स्वरूप के बारे में हम चर्चा कर रहे हैं आगे। <clears throat> तो सामंजस्य को हम रचना तत्वों की ऐसी संगति कह सकते हैं जो संयोजन में यानी कि कंपोजिशन में एकत्व की स्थापना करने में सहायक होते हैं। यानी कि एक जो हारमोनी है उस हारमोनी को हम जैसे जो रचना तत्व है, <clears throat> जिस रचना तत्व में जैसे बताया ना, रेखा है, रूप है, वर्ण है, तान है, पोत है इत्यादि, तो उनकी, उन तत्वों की ऐसी संगति कह सकते हैं जो संयोजन में यानी कि जो कंपोजिशन में एकत्व की स्थापना करने में सहायक होते हैं। <clears throat> अब जैसे संपूर्ण संयोजन या उसके विभिन्न इकाइयों यानी कि यूनिट्स में प्रयोग में आने वाले चित्र के विभिन्न तत्व, रेखा, रूप, वर्ण आदि के मध्य, जैसे मैंने बताया ना, किसी विचार के अनुरूप समानता होने से ही सामंजस्य की स्थिति बनती है। <clears throat> और जब किसी भी, किसी चित्र के सभी तत्व शक्तिशाली सादृश्य से बंधे हो तो वह सामंजस्य चयन यानी हारमोनियस सिलेक्शन कहलाता है। <clears throat> और जब इन तत्वों को एक व्यवस्था के अंतर्गत कलाकृति के रूप में या कलाकृति के रूप में ढाला जाए तो ये सामंजस्य व्यवस्था हारमोनियस अरेंजमेंट कही जाएगी। तो <clears throat> संगीत की जैसे शास्त्रीय व्यवस्था के अनुसार सामंजस्य को स्वरों में पूर्ण संतुलन एवं तनाव के मध्य की अवस्था माना गया, यानी कि संगीत में। और दृश्य कलाओं के अंतर्गत भी सामंजस्य को इसी भांति समझा जा सकता है। यानी कि कला रचना के अंतर्गत <clears throat> सामंजस्य के स्वरूप को समझने के लिए उससे जुड़ी दो स्थितियों पर विचार करना आवश्यक है। यानी कि जैसे पहली तो है कला तत्वों की पुनरावृत्ति यानी रिपीटेशन, और दूसरी है कला तत्वों में विरोधाभास यानी कंट्रास्ट। <clears throat> अब ये उपयुक्त दोनों स्थितियां पूर्णतः विपरीत स्वरूप वाली है। कला तत्वों की पुनरावृत्ति यानी कला रचना में समानता और सहयोग की स्थिति उत्पन्न करती है, जबकि कला तत्वों में विरोधाभास होने से इनकी स्थिति विपरीत उत्पन्न, स्थितियां विपरीत उत्पन्न होती है।
यानी कि जैसे कोई भी जो कंपोजिशन बन रहे हैं तो उन दोनों में ही जैसे अगर एक तो जैसे उसके अनुकूल उसके उसके साथ साथ कोई कलर यूज कर रहे हैं या जो भी तत्व हैं तो उसकी <clears throat> पुनरावर्ती अगर जैसे मान लो कला रचना में समानता और सहयोग की स्थिति उत्पन्न करती है, जबकि कला तत्वों में विरोधाभास होने से इनकी विपरीत स्थितियां भी उत्पन्न होती है। यानी कि सामंजस्य इन दोनों विपरीतार्थ स्थितियों के मध्य सेतु का कार्य करता है। यानी कि जो दो फॉर्म्स अलग अलग विपरीत फॉर्म्स हैं या विपरीत कलर्स है, विपरीत कलर्स डिफरेंस हैं, तो जो विपरीत है तो अगर मान लो उनकी पुनरावृत्ति भी है या विपरीत भी है तो उन दोनों को आपस में किस तरह से उनका सामंजस्य बिठाया जाए, तो इनके दोनों के विपरीतार्थक स्थितियों के मध्य सेतु का जो कार्य करता है करता है अर्थात सामंजस्य, जिसको कहते हैं हम चित्र में <clears throat> पुनरावृत्ति से उत्पन्न एक रास्ता का एवं विरोधाभास से उत्पन्न उलझन व पारस्परिक विरोध के बीच संतुलन का कार्य करता है। अतः जैसे हम ये कह सकते हैं कलाकार कलाकृति यानी जो भी कलाकृति है, पेंटिंग या कंपोजिशन है, के भाव के अनुरूप सामंजस्य की एक निश्चित सीमा तय होनी चाहिए और कलाकृति के विस्तृत अंगों में सामंजस्य को पर्याप्त महत्व दिया जाना चाहिए। यानी कि जो कलाकृति है, जो पेंटिंग, उसके जो विस्तृत अंग है, अंगों मतलब तत्वों के अंदर रेखा रूपण जो भी हैं, तो उन सबको सामंजस्य को पर्याप्त महत्व, सामंजस्य के अंदर मतलब उनको पर्याप्त महत्व दिया जाना चाहिए। परंतु साथ ही जैसे कलाकृति को आकर्षक बनाने के लिए भी <clears throat> उसकी छोटी और परिवर्तनशील इकाइयों में विरोधाभास का पुट भी दिया जा सकता है, जो कि चित्र के सामंजस्य को कोई हानि न पहुंचा सके। अब जैसे आती है आगे आगे हम चर्चा कर रहे हैं कि सामंजस्य का महत्व है, मतलब एक चित्र के अंदर एक कंपोजिशन में कि इम्पोर्टेंस ऑफ हार्मनी, एक सामंजस्य का क्या महत्व है और किस प्रकार से उसका महत्व है। <clears throat> तो मानव का स्वभाव व्यवस्था प्रिय होता है और सामान्य रुचि के अनुसार सामंजस्य को एक आवश्यक कला सिद्धांत के रूप में माना जाता है। यानी कि जो मनुष्य है, अपना जैसे मनुष्य का जो स्वभाव है, नेचर है, तो वो तो एक व्यवस्था प्रिय एक सिस्टम के अनुसार वो चलते हैं। <clears throat> जबकि पेंटिंग के अंदर यह सामान्य रुचि के अनुसार सामंजस्य जो हारमोनी है उसको एक आवश्यक कला सिद्धांत के रूप में माना जाता है। और कला रचना के अंतर्गत कलाकार अपने कथ्य को, यानी जो उसके फीलिंग्स हैं, भाव है, कर्म है, <clears throat> को विभिन्न प्रकार से अभिव्यक्ति देता है, यानी कि अभिव्यक्ति जिसमें वह पुनरावर्ती व विरोधाभास दोनों का समावेश करता है। यानी कि जिसे पुनरावर्ती बोलते हैं रिपीट रिपीटेशंस। मान लो किसी फॉर्म को दोबारा भी कंपोजिशन में कहीं पर रख दी उसने, या जो कलर्स है एक सेम कलर्स कलर को उसमें दोबारा एक जगह कहीं पे रख दिया रख दिया है, तो उसका जो उसको बोलते हैं पुनरावर्ती यानी रिपीटेशंस।
और विरोधाभास, विरोधाभास ये है कि जैसे मान लो उसके अपोजिट कोई चीज़ रख दी, या अपोजिट मान लो दूसरी कोई गोल फॉर्म है तो उसके सामने ट्राइंगल फॉर्म रख दी, कलर अलग है, उसके मान लो एक, एक पास में कोई दूसरा कलर, उसके बाद में साइड में विरोधाभास वाला कोई कलर लगा दिया, तो वो चीज़ उसके विरोधाभास वाली चीज़ हो जाएगी। तो इन सबको <clears throat> कला रचना के अंतर्गत तो कलाकार जो अपने जो कर्म है या कार्य है, पेंटिंग्स है, तो इनके विभिन्न प्रकार से अभिव्यक्त कर देता है, जिससे वह है कि पुनरावर्ती और विरोधाभास दोनों का समावेश करता है, इसमें होता है पेंटिंग में। तो सामान्यतः कलाकार <clears throat> परंपरा से भिन्न व उलझनपूर्ण व जटिल संयोजनों की अपेक्षा सामंजस्यपूर्ण, या जिनके अंदर समायोजन हो, सामंजस्य हो, हारमोनी हो, सामंजस्यपूर्ण परंपरानुरूप व समानुपातिक संयोजनों की रचना करता है। और यही प्रवृत्ति दर्शकों में भी विद्यमान होती है जो कलाकृति का आस्वादन करना चाहते हैं। तो इस तरह से जैसे जो एक कंपोजिशन बनता है, जो प्रति जो जिस तरह से आर्टिस्ट अपने भावों को, अपने मनोभावों को, विचारों को प्रकट करता है, तो वही <clears throat> देखने का जो नज़रिया होता है दर्शकों का, तो वही चीज़ दर्शकों के अंदर भी विद्यमान होती है जो कलाकृति का आस्वादन करते हैं। और कलाकृति की रचना का उद्देश्य यानी जो देखे गए रूपों इत्यादि की अनुकृति करना ही नहीं है होता, वरन यानी कि मतलब कोई भी जो कलाकृति है यानी कोई कंपोजिशन है, तो उसकी रचना का उद्देश्य देखे गए रूपों यानी कोई अपने नकल है या अनुकृति करना ही, कोई कॉपी करना उसको नहीं है, वरन जैसे विभिन्न तत्वों, रूपाकारों और विचार आदि के मध्य एक व्यवस्था बनाना भी होता है। मतलब कलाकृति जो कोई चीज़ बनाते हैं तो उसका जो उद्देश्य है उसका ये नहीं है कि हम किसी चीज़ की नकल करना ही उसका उद्देश्य है। उसका उद्देश्य है सृजनात्मक कार्य करना, अनुकृति के नहीं करके सृजनात्मक और अपने भावों को एक्सप्रेशंस करना। तो विभिन्न जो रूपाकारों, विभिन्न विचारों आदि के मध्य एक व्यवस्था बनाना भी <clears throat> होता है। तो इस तरह से जैसे विभिन्न तत्वों, रूपाकारों, विचार आदि के मध्य एक व्यवस्था बनाना भी सामंजस्य का या एक सामंजस्य कलाकृति में, में उन रुचिकर संबंधों को व्यवस्था करने का कार्य करता है। <clears throat> तो उस तरह से सामंजस्य जो कलाकृति में उन रुचिकर संबंधों को व्यवस्थित करने का कार्य करता है, जो सौंदर्य है अथवा आनंद की अनुभूति कराते हैं। यानी कि एक पेंटिंग है या जो कंपोजिशन है, तो उसका मैंने अभी बताया जैसे उसका रचना यह है कि उसके किस उद्देश्य से वो बना रहा है, यानी उसकी कॉपी कर रहा है। ये कॉपी करना या अनुकृता ही, अनुकृति यानी उसकी कॉपी करना ही नहीं होता है, बल्कि वो जो चीज़ बना रहा है सामंजस्य ये कलाकृति में उन रुचिकर संबंधों को व्यवस्थित करने का कार्य करता है जो सौंदर्य है, एस्थेटिक सेंस है, अथवा जो आनंद की अनुभूति कराते हैं। ये एक तरह से पेंटिंग के उद्देश्य होते हैं, उसके अंदर ये इसका महत्व होता है। तो एक जो पेंटिंग बनती है उसका एक सौंदर्य बोध है और एक आनंद की अनुभूति कराते हैं। और चित्र रचना में तत्वों की पुनरावृत्ति एक रास्ता को उत्पन्न करती है। यानी कि कोई भी जो पेंटिंग्स हैं, कंपोजिशन है, तो अगर उसमें तत्वों की जो पुनरावृत्ति होती है <clears throat> तो वो एक रास्ता को, एक समानता को उत्पन्न करती है और विरोधाभास आकस्मिक व आक्रामक प्रतीत होता है। यानी कि अगेंस्ट में अगर मान लो कोई विरोधाभास कोई चीज़ करते हैं, उसके अगेंस्ट वाले कोई चीज़ करते हैं, तो वो उसमें एक तरह से आकस्मिक और आकर आक्रामक प्रतीत होता है। तो इन अतः सामंजस्य इन दोनों विशेषताओं के गुणों को मधुर संबंध में बदलकर सामंजस्यपूर्ण स्थिति बनाता है। यानी कि समानता है उसको भी करता, उसको भी कंट्रोल करता है, और विरोधाभास है अगर उसमें विरोधी जो तत्व हैं, विरोधी के रूप में जो कला तत्व हैं उनको भी वो कंट्रोल करता है। इन दोनों दृष्टि, इस दृष्टिकोण से यानी कि जो ये दोनों चीज़ें हैं इसको सामंजस्यपूर्ण बनाता है स्थिति को, और साथ ही इस दृष्टिकोण रचना में सामंजस्य, सामंजस्य जो है हमारी हारमोनी है, सामंजस्यपूर्ण व्यवस्था को महत्वपूर्ण स्थान दिया गया है। इसलिए मतलब जैसे कोई भी पेंटिंग्स के अंदर जो तत्व हैं, चाहे विरोधाभास है या समानता है या रिपीटेशंस हैं, उनको सामंजस्यपूर्ण बनाने का कार्य, उसको उनको सबको जो सामंजस्यपूर्ण बनाने का कार्य करता है हमारी हारमोनी। हारमोनी के द्वारा वो चीज़ें सामंजस्य के रूप में वो नज़र आती है। तो किस तरह वो सारे जो तत्व हैं उनको किस तरह से उनको संयोजन करें, किस तरह से उनका मेल करें। और सामंजस्य के अंतर्गत चित्र के सभी तत्व जैसे बताया रेखा, रूप, वर्ण, तान, पोत इत्यादि अपनी अपनी भूमिका निभाते हैं, जिससे सामंजस्य व्यवस्था बनी रहे। तो ये जो मैंने बताया इसका महत्व इम्पोर्टेंस है कि कोई भी जो सामंजस्य बैठाना हो तो सामंजस्य के लिए इन सभी तत्वों का, है ना, चित्र के जो सारे तत्व हैं, रेखा है, रूप है, वर्ण है, तान है, पोत है, स्पेस है, तो ये सभी जैसे अपनी अपनी भूमिका निभाते हैं कंपोजिशन में, और जिससे इनकी भूमिका के द्वारा ही सामंजस्य व्यवस्था बनी रहे। अब इससे आगे जैसे हम चर्चा करेंगे, जैसे रेखाओं को तीन मुख्य श्रेणियों में बांटा जा सकता है। रेखा सामंजस्य, कि एक रेखा के द्वारा किस तरह से पेंटिंग में, कंपोजिशन में सामंजस्य बिठाया जाता है या बिठाया जा सकता है। तो इसके बारे में हम चर्चा करेंगे आगे वाले उसमें लेक्चर में, व्याख्यान में। धन्यवाद।